भारत की पहचान कहे जाने वाले योग का पर्व आज दुनिया भर में मनाया जा रहा है। चौथे अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर देश भर में कई कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। प्रधानमंत्री मोदी ने खुद उत्तराखंड के देहरादून में योग किया। पीएम मोदी के साथ करीब पचपन हजार लोग मौजूद रहे। देश में बढ़े पेट्रोल और डीजल के दामों को कम किया गया है। तेल कंपनियों ने आज करीब 14 पैसे तक की कमी की है। दिल्ली में पेट्रोल के दामों में 11 पैसे तक की कमी देखी गई है, जबकि कोलकाता में 11, मुंबई में 14 पैसे की कटौती हुई है। वहीं चेन्नई में पेट्रोल के दाम 12 पैसे प्रति लीटर तक कम हुए हैं। मध्य प्रदेश के मुरैना में गुरुवार को सुबह हुए सड़क हादसे में 12 लोगों की मौत की खबर है, जबकि इस हादसे में छह अन्य लोग घायल हुए हैं। इस हादसे में घायल हुए सभी लोगों को नजदीक के अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बताया जा रहा है कि लोग शादी की रस्म अदा करने जा रहे थे। जम्मू कश्मीर में राज्यपाल शासन के बाद केंद्र सरकार अपनी सुरक्षा नीति को लेकर संजीदा हो गई है। आतंकवाद विरोधी अभियान को और धार के साथ शुरू किया जाएगा। खासकर दक्षिणी कश्मीर के चार जिले, जिनमें शोपियां, कुलगाम, अनंतनाग और पुलवामा है, जो पिछले दो सालों से लगातार आतंकियों का गढ़ बन चुका है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी ईपीएफओ के बोर्ड ऑफ ट्रस्टी की बैठक 26 जून को होनी है। इस बैठक में पीएफ अकाउंट से महज 60 फीसदी रकम निकालने की इजाजत वाले प्रस्ताव पर चर्चा की जानी है। सूत्र कह रहे हैं कि ईपीएफओ ने पीएफ निकालने के बढ़ते मामले को देखते हुए ये नया प्रस्ताव तैयार किया है, जिसमें जल्द बदलाव देखने मिलेगा। 2019 लोकसभा चुनाव के लिए राजनीतिक दलों ने रणनीति बनानी शुरू कर दी है। हर पार्टी का नेता चुनावों को ध्यान में रखकर बयान दे रहा है। इस बीच समाजवादी पार्टी के प्रमुख अखिलेश यादव ने एक बड़ा बयान दिया है। अखिलेश यादव ने बुधवार को कहा कि वो चाहते हैं कि देश का अगला प्रधानमंत्री भी उत्तर प्रदेश से बने। उन्होंने ये भी कहा कि वो खुद दोबारा प्रदेश के मुख्यमंत्री बनकर विकास कार्यों को आगे बढ़ाना चाहते हैं। एक हिंदू मुस्लिम कपल का पासपोर्ट आवेदन लखनऊ पासपोर्ट ऑफिस में खारिज कर दिया गया है। शिकायत करने के एक दिन बाद पासपोर्ट अधिकारी का तबादला भी हो गया है। मोहम्मद अनस सिद्दीकी और उनकी पत्नी तन्वी सेठ ने साल 2007 में शादी की थी और उन्होंने लखनऊ में पासपोर्ट के लिए आवेदन किया था। तन्वी का आरोप है कि पासपोर्ट ऑफिसर विकास मिश्रा ने उन्हें नाम बदलने को कहा और सिद्दीकी को धर्म बदलने के लिए भी कहा गया। जम्मू कश्मीर में लिबरेशन फ्रंट यानी जेकेएलएफ के नेता यासिन मलिक को गुरुवार को पुलिस ने हिरासत में लिया है। यासिन मलिक ने कश्मीर घाटी में बंद का आह्वान किया था। जेकेएलएफ के प्रवक्ता ने बताया कि मलिक ने घाटी में निर्दोष नागरिकों की हत्या के खिलाफ बंद का आह्वान किया था। पुलिस नहीं चाहती थी कि वो इस तरह का धरना प्रदर्शन कर उसका नेतृत्व करें। स्टार खिलाड़ी लुइस सुआरेज ने फीफा वर्ल्ड कप 2018 में आज बेहतरीन गोल करते हुए उरुग्वे को सऊदी अरब के खिलाफ एक शून्य से जीत दिला दी। सुआरेज के करियर का यह सौवां इंटरनेशनल मैच था। ग्रुप ए के इस मुकाबले में सुआरेज ने खेल के तेईसवें मिनट में ही हेडर से ये गोल किया। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने आखिरकार अवैध प्रवासियों को उनके बच्चों से अलग न किए जाने के आदेश पर हस्ताक्षर कर दिए। उन्होंने वादा किया है कि अब प्रवासी परिवार एक साथ रह सकेंगे। अब अवैध प्रवासी परिवारों को एक साथ हिरासत में लिया जाएगा। हालांकि अगर माता-पिता के हिरासत में लिए जाने के बाद बच्चों पर गलत प्रभाव पड़ने की आशंका है तो उन्हें अलग ही रखा जाएगा।